ओके, अभी जब टारगेटिंग करने की बात आती है तो चार ऑप्शंस होते हैं जनरली कंपनीज के पास। एक होता है अनडिफरेंशिएटेड टारगेटिंग, मतलब सबको बेचने का, स्पेसिफिकली किसी के ऊपर टारगेट नहीं करने का होता है ऐसा। अगर मेरा रिटेल शॉप है, राइट है, and suppose that shop is in Malad, है कोई मलाड यहाँ के? नहीं है, मैं हूँ ना मलाड, <laughs> लेकिन मेरी दुकान नहीं है। सो, अगर वो मलाड में शॉप है तो उसका टारगेट कस्टमर एंड मेरी मान लो कि स्टेशनरी की शॉप है, so who is my टारगेट कस्टमर?
Malad के रहने वाले।
मेरी लोकेलिटी में रहने वाले, मलाड ईस्ट में, व्हाटएवर, बराबर ना ऐसा। लेकिन उसमें कोई फिर बाकी कुछ ज्योग्राफी के अलावा कुछ है, सब लोग, इट इज अनडिफरेंशिएटेड, बराबर ऐसा होता है। सो रिटेल में जनरली अनडिफरेंशिएटेड होगा, उसमें भी डिफरेंशिएशन आएगा डिपेंडिंग अपॉन स्टोर का टाइप कहाँ पे है, बराबर। स्टेशनरी की दुकान अगर किसी एक छोटे से, अ, गली में है तो उसका अलग टाइप का, अ, मा-, टारगेट सेगमेंट होगा, और वही चीज़ अगर किसी मॉल के अंदर है, बहुत बड़े से 5000 स्क्वायर फीट का, 10000 स्क्वायर फीट का कोई, अ, स्टोर है तो उसका प्रोफाइल थोड़ा अलग हो जाएगा, राइट। तो ये हमको थोड़ा क्लियर करना है कि हमारा टारगेट कस्टमर कौन है। ये हुआ एक, एक हो गया अनडिफरेंशिएटेड टारगेटिंग। दूसरा होता है दैट इज डिफरेंशिएटेड मार्केटिंग, मतलब मैं एक से ज्यादा कस्टमर सेगमेंट को टारगेट करूँगा, बराबर। आपको मैं चार सोप्स का नाम देता हूँ, Lifebuoy, Lux, Liril, Pears. मालूम है सबको सब कुछ, बराबर? कौन बनाता है,
HUL Hindustan.
बराबर? एक ही कंपनी बनाती है, लेकिन उसका टारगेट कस्टमर एक ही है, सबके अलग-अलग है, बराबर। तो ये एग्जांपल है इसका, differentiated marketing, target several market segment and design separate offers for each. सबके लिए अलग-अलग प्रोडक्ट बनाओ, सबके लिए अलग-अलग प्रोडक्ट। मार्केट में चार सेगमेंट है, चारों के लिए अलग-अलग, राइट। तो पियर्स किसको टारगेट कर रहा है?
High end, high end
Male, female, kids, females, right है, ओके।
female
उसके साथ कंपटीशन किसकी हो रही है?
दो।
डाउ कौन बनाता है?
HUL.
सोचना, हाँ, डाओ, बराबर, उसी की competition. Anyway, so what I am trying to say that ये डिफरेंशिएटेड मार्केटिंग है कि बहुत सारे सेगमेंट को एक ही कंपनी देती है, राइट, ऐसा होता है। उसके बाद कॉन्सेंट्रेटेड निश मार्केटिंग, एक ही सेगमेंट को पकड़ते हैं, उसको ही बेचते हैं। Apple is one example, yes, बराबर। और कोई इसी को पकड़ा है, किसी और को देते नहीं है, मतलब
Automobiles, high end automobile.
या हाई एंड ऑटोमोबाइल्स। एप्पल जो है एक ही सेगमेंट को पकड़ के रखा है, बराबर, वो लोग सस्ता देते ही नहीं है।
They failed. जब सस्ता निकाला था failed.
हाँ बराबर, हाँ, रेंज रोवर या तो मर्सिडीज या जो भी ऐसी बीएमडब्ल्यू, ऑडी, सो 30 लाख से नीचे गाड़ी आ गई तो गड़बड़ हो गई ना, राइट, ओके। चार बंगड़ी वाली गाड़ी अगर 4 लाख में मिली तो गड़बड़ है, <laughs> वो 40 लाख में ही मिल सकती है। चार बंगड़ी का, एक एक बंगड़ी का 10-10 लाख रुपया होना चाहिए ऐसा, <laughs> बराबर है ना ऐसा। So that is, that is concentrated या निश मार्केटिंग, कुछ ही लोगों के लिए है, वो नहीं है बाकी के लोग, राइट। देखो बहुत सारे थिएटर्स हैं मालूम है कि जिसके अंदर कुछ ऐसे गोल्ड या स्पेशल सीट्स निकली हैं, 1000 रुपए टिकट है,
PVR.
हाँ, उसमें भी 4-5 स्क्रीन में एक स्क्रीन ऐसा होगा विच विल बी फॉर इसी टाइप के कस्टमर्स के लिए। So that is very concentrated marketing, बराबर। तो ये होता है। चौथा माइक्रो मार्केटिंग। माइक्रो मार्केटिंग मतलब कुछ ऐसी प्रोडक्ट है जो एक एक लोगों के लिए अलग अलग बना के भी देते हैं, जो बीस्पोक स्टिचिंग करके देते हैं, बीस्पोक टेलरिंग, बीस्पोक चीजें बना के देते हैं आपकी रिक्वायरमेंट के अनुसार। जो भी डिजाइनर्स होते हैं, ज्वेलरी के डिजाइनर्स या क्लोथ के डिजाइनर्स, देखो आपकी स्पेसिफिकली आपकी रिक्वायरमेंट के अनुसार बना के देंगे, right. So shoes, many things, many many products that we use where, right. तो ये भी एक, एक चौथा मार्केटिंग है, जो चौथा सेगमेंटिंग है कि एक एक आदमी के लिए मार्केटिंग करते हैं। बहुत सारे जो कार को रिनोवेट करते हैं, मालूम है, कार को रीडिजाइन करके देते हैं, राइट, ऐसा इंटीरियर, इंटीरियर डिजाइनिंग के कॉन्ट्रैक्ट्स लेते हैं। तो ये सारा इंडिविजुअल मार्केटिंग है, या तो उसको बोलते हैं लोकल मार्केटिंग। लोकल मार्केटिंग मतलब उधर के एरिया के लिए सूटेबल। देखो हम जहाँ से भी आते होंगे, सपोज हम मुंबई, हमारा भी अगर कोई नेटिव प्लेस कुछ और है, जहाँ से भी हम आए होंगे ना, वहाँ की कोई खास एक डेलिकेसी होगी, कहीं पे पेड़े अच्छे बनते होंगे, हाँ, कहीं पे कोई शिंग अच्छी बनती है, कहीं पे कोई नमकीन अच्छा बनता है, यू नो, ऐसा है ना, ये उधर का फेमस है, right. So that is local. उसको चाहे हमको कुछ और 50 चीजें मिलेंगी तो हमको उसके जैसा वो टेस्ट आएगा ही नहीं, राइट। तो ये अपनी छोटी सी एक लोकल मार्केट को केटर करते हैं, ऐसे भी कुछ बिजनेसेस होते हैं, राइट। तो ये चार टाइप के सेगमेंट्स होते हैं। देखो लोगों के अलग-अलग मार्केटिंग को यही समझने का है, लोगों की जरूरतें अलग-अलग टाइप की होती हैं, ऐसी भी जरूरतें होती हैं, उसको कैसे बताऊँ आई लव यू बोलने का। देखो वैलेंटाइन डे बहुत कंफ्यूजिंग डे होता है। <laughs> मैं मेरे एक सेल्फ हेल्प सेमिनार में बोलता हूँ, यू नो वैलेंटाइंस डे के दिन बहुत क्रॉस कनेक्शंस होता है ना ऐसा, राइट? हमको किसी से लाल गुलाब की अपेक्षा होती है, वो हमको पीला गुलाब देना चाहता है, और जो हमको लाल गुलाब देना चाहता है उससे हम कुछ एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे। मेरा कस्टमर किधर है मेरे को मालूम नहीं है। मेरा एक ब्लॉग आएगा अभी, मैं बोलता हूँ ना, वो जो वरुण धवन का एक गाना है मालूम है, तेरा ध्यान किधर है तेरा हीरो इधर है। ये वेस्टफुल मार्केटिंग है। कस्टमर को हम बोल रहे हैं एडवर्टाइजमेंट कि तेरा हीरो इधर है, तेरा हीरो इधर है, लेकिन कस्टमर का ध्यान कहीं और है, है ना? ऐसा होता है ना। ऐसा होना क्या चाहिए मालूम है? हीरो फिल्म थी ना, मालूम है? हीरो फिल्म का एक गाना था, तू मेरा जानू है तू मेरा दिलबर है, मेरी प्रेम कहानी का तू ही हीरो है। कस्टमर ऐसा बोलना चाहिए। दैट इज सक्सेसफुल मार्केटिंग, है कि नहीं? <laughs> मैं बोलूँ कि मैं तेरा हीरो हूं तो खत्म होगी ना बात। वो कस्टमर ऐसा आके बोलना चाहिए कि, तो यहाँ पे देखो कॉलेज में बहुत सारे लोगों को कैसे तकलीफें होती है, है ना? अगर आपको जो भी प्रोडक्ट आप बनाते हो, एक चीज जरा क्लियर रखना, ये जो मिलेनियल्स है ना, आप में से भी यहाँ पे कोई है जो कम से कम 95 के बाद जिसका जन्म हुआ है, 1995 के बाद, ये जो जनता है ना, इस जनता को समझ लेना, बिकॉज आगे आने, आने वाले यही लोग अपनी सारी प्रोडक्ट खरीदने वाले हैं, राइट? <laughs> है ना? अभी वो कमाई की एज पे आ रहे हैं, तो धीरे धीरे सब कुछ यही कपड़े भी खुद ही खरीदेंगे, अभी तो खरीद रहे हैं ऐसा, you know. My son bought from, हमने, मुझे ऐसा मालूम था कि ऑनलाइन तो कहाँ से खरीद सकते हैं, तो अमेज़न से खरीद सकते हैं, माइंत्रा से, जबोंग से, ऐसा दो तीन साइट का नाम अपने को मालूम है। एक दिन उसका एक, और एसएमएस मेरे ही क्रेडिट कार्ड पे आता है ना, बेवकूफ से खरीदा। मैंने बोला ये क्या है बेवकूफ? बोलता साइट है। <laughs> यू नो, मालूम है ना आप लोगों को पता होगा ऐसा, राइट? बेवकूफ डॉट कॉम, हाँ, बेवकूफ से खरीदा, ऐसा ऐसा होता है ऐसा। सो, लेकिन इन जनता को समझने जैसा है, क्योंकि यही लोग आगे जाके सब कुछ खरीदने वाले हैं, तो इनके प्रॉब्लम अलग टाइप के होते हैं ना, इनके प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने का अपने को सोल्यूशन देना पड़ेगा। मार्केटिंग है फाइनली, राइट? तो इसका टारगेट सेगमेंट समझ में आया, यंगस्टर्स, बॉयज या तो गर्ल्स, और कहाँ जाते हैं, लाइफस्टाइल, स्टूडेंट है, कॉलेज में है कि, अ, स्कूल में है, कॉलेज में है, राइट ना? तो ये मेरे टारगेट कस्टमर्स हैं, राइट? ओके।